देखिए, अब एक बात बिल्कुल साफ है, किसानों के आंदोलन को लेकर केंद्र सरकार काफी गंभीर है और भले ही वो 8 दिसंबर को अपने राष्ट्रव्यापी हड़ताल को वो जारी रखें, लेकिन केंद्र सरकार ने बिल्कुल ही अपना रुख स्पष्ट कर दिया है कि ड्राफ्ट में जहां जो संशोधन की गुंजाइश होगी वो नए ड्राफ्ट को लेकर के आएंगे और जरूरत होगी तो राज्यों से बात भी करेंगे। तो मुझे लगता है एक तार्किक परिणति की ओर ये पूरा प्रकरण बढ़ रहा है और आज कहीं ना कहीं अर्थव्यवस्था को लेकर के जो चिंताएं हैं, कृषि एक ऐसा क्षेत्र है जो निश्चित तौर पर कठिनाइयों को दूर करने में एक कारगर भूमिका का निर्वहन कर सकता है और इसीलिए दोनों ही पक्षों को आ, कुछ बीच का रास्ता जरूर निकालना चाहिए। इतनी बात तय है कि फार्म बिल किसानों के पक्ष में है, लेकिन कुछ बदलाव किए जाने से अगर ज्यादा बेहतर तरीके से इसका लाभ किसानों तक पहुंचेगा तो इस दिशा में दोनों पक्षों को इस पर सहमत होना चाहिए।
TMC विधायक की हत्या के मामले में बंगाल सीआईडी ने मुकुल राय के खिलाफ चार्जशीट दाखिल की।
देखिए, अब अगर जरा भी नैतिकता में TMC के शीर्ष नेतृत्व का भरोसा है तो निसंदेह उन्हें अब एजेंसीज के कार्यशैली पर सवाल नहीं खड़े करने चाहिए, इसलिए कि अब मुकुल राय की संलिप्तता का सवाल खड़ा करके जो लोग इस पूरे प्रकरण को ठंडे बस्ते में डालने की बात कह रहे थे उनको करारा जवाब मिल गया है। केंद्र सरकार की मंशा बिल्कुल स्पष्ट है, दोषी चाहे किसी भी दल का हो, अगर उसकी संलिप्तता है, उसकी गलती है तो वो बख्शे नहीं जाएंगे।
हैदराबाद मानी ग्रेटर हैदराबाद म्यूनसिपल काउंसिल चुनाव के परिणाम आ गए हैं। टीआरएस सबसे बड़ी पार्टी के रूप में उभरी है, दूसरे नंबर पर भाजपा रही है, तीसरे नंबर पर चली गई है एमआईएम असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी, जो कि जिनका कब्जा था हैदराबाद म्यूनसिपल काउंसिल। भाजपा के केंद्रीय मंत्री ने कहा है कि 2023 में न तो ओवैसी न ही केसीआर, भाजपा को तेलंगाना में सरकार बनाने से कोई नहीं रोक सकता।
ठीक है, एक पार्टी के नेता के तौर पर ऐसे दावे उन्हें जरूर करने चाहिए, लेकिन इस बात को नकारा नहीं जा सकता है कि भारत एक संघीय व्यवस्था के आधार पर एक ऐसे देश के तौर पर जाना जाता है जहां राष्ट्रीय और क्षेत्रीय पार्टियां दोनों का वजूद बेहद अहम है। और केसीआर की जो जीत है, निसंदेह जो क्षेत्रीय शक्तियां हैं वो जनता के करीब हैं, जनभावनाओं को समझती हैं, उसके अनुरूप यह जनादेश है और इस जनादेश का सम्मान सबों को करना चाहिए।
अगर आप स्थिर सरकार चाहते हैं तो हमारे नेतृत्व पर टिप्पणी करना बंद करें। महाअघाड़ी के नेताओं के द्वारा जो टिप्पणी की गई है उसको लेकर के कांग्रेस नेता ने आरोप लगाया।
अब महाअघाड़ी का पतन अवश्यंभावी है। इस तरह के जब बेसुरे सुर लगने लगते हैं तो ये एक अंत की शुरुआत के तौर पर इसे देखा जाना चाहिए। और वैचारिक तौर पर विपरीत पृष्ठभूमि के राजनीतिक दल जब भी एक साथ आते हैं तो ये कठिनाइयां आती हैं। इसलिए हमें इंतजार करना चाहिए कि वहाँ इस सरकार का पतन होगा और भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में एक नई सरकार बनेगी।